नमस्कार साथियों, कैसे हो आप सभी। I hope कि मैं उम्मीद करता हूं कि आप जहां भी होंगे अच्छे होंगे। दोस्तों, बिहार विधान परिषद सचिवालय की भर्ती जारी कर दी गई है। दोस्तों, पद की बात करते हैं, यहाँ पे देख सकते हैं डाटा एंट्री ऑपरेटर, स्टेनोग्राफर और ASO पर यहाँ पे बम्पर भर्ती निकाली गई है। दोस्तों, बहाली कब मतलब होने वाली है, किस दिन से आवेदन होने वाली है, ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। इस वीडियो में बताऊंगा एज, सैलरी और सिलेक्शन प्रोसेस क्या होने वाला है, तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा और चैनल पर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब करना न भूलिएगा। तो चलिए वीडियो को देर न करते हुए स्टार्ट करते हैं। तो जैसा कि फ्रेंड्स यहाँ पे आप देख सकते हैं कि बिहार विधान परिषद सचिवालय यहाँ पे पटना के तरफ से नोटिस जारी किया गया है। यहाँ पे आवश्यक सूचना विज्ञापन संख्या किस तारीख को डाटा मतलब जारी किया गया, यहाँ पे आप देख सकते हैं दो दो हज़ार चौबीस को यहाँ पे जारी किया गया है। उसके बाद यहाँ पे बताया गया है कि बिहार विधान सचिवालय के अंतर्गत प्रशासनिक संवर्ग के सहायक प्रशाखा पदाधिकारी के द्वारा यहाँ पे डाटा एंट्री ऑपरेटर तथा स्टेनोग्राफर एवं आपात यहाँ पे सचिव संवर्ग अति लिपिक यहाँ पे रिक्त पदों पर सीधी भर्ती हेतु विज्ञापन संख्या दो दो हज़ार चौबीस को प्रकाशन बिहार विधान परिषद सचिवालय द्वारा किया गया है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आपको देख सकते हैं कि साफ साफ आपको बता दिया गया है और जो भी यहाँ पे आपको चेक करना है आपको ऑफिशियल वेबसाइट यहाँ पे जारी किया गया है, आप इस पर आपको जाके नोटिफिकेशन के जरिए आप चेक कर सकते हैं। अब दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं कि बताया गया है कि ऑनलाइन भरने की जो तिथि होती है वो कितने तारीख से स्टार्ट होने वाली है और कितने डेट को यहाँ पे ख़त्म होने वाली है। तो जैसा कि यहाँ पे मैं आपको बता दूं दोस्तों कि यहाँ पे बारह तीन दो हज़ार चौबीस से लेके यहाँ पे छः बजे मतलब अपराह्न से ही वो यहाँ पे दो दो हज़ार चार मतलब दो हज़ार चौबीस से होने वाली है। और परीक्षा शुल्क यहाँ पे अंतिम तिथि जो होने वाली है दोस्तों यहाँ पे दो दो हज़ार चार तक मतलब होने वाली है। कि नोट में बताया गया है कि उपयुक्त विज्ञापन के संबंध विस्तृत सूचना विवरण ऑनलाइन आवेदन भरने हेतु परिषद के वेबसाइट पर आप जाके प्रकार मतलब प्रदर्शित कर सकते हैं। उसके बाद अभ्यर्थी ऑनलाइन आवेदन भरने की प्रक्रिया प्रारंभ करने पूर्व वेबसाइट प्रदर्शित विस्तृत विज्ञापन एवं भरने हेतु आवश्यक एवं विस्तृत निर्देश मतलब भली भांति पढ़ ले। मतलब जो भी नोटिफिकेशन के जरिए आपको सहायता यहाँ पे दिया गया है वो आप यहाँ पे मतलब नोटिफिकेशन के जरिए पढ़ सकते हैं। उसके बाद अपने फार्म को अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं सारी चीज़ बताया गया, मतलब बारह तीन दो हज़ार चौबीस को है वो ऑनलाइन यहाँ पे एप्लीकेशन चालू हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं कि हेल्पलाइन नंबर भी दिया गया है। अगर आपको फार्म भरते वक्त देता है तो आप यहाँ पे सोमवार से शनिवार यहाँ पे दस बजे से लेकर पाँच बजे तक इस पर आप कॉल करके जानकारी ले सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे यहाँ पे ईमेल भी इसको कर सकते हैं कि जो शैक्षणिक यहाँ पे अनुमान आरक्षण वार मतलब औपबंधिक रिक्ति का विवरण है यहाँ पे आपको दिया गया है। देख सकते हैं पद नेम दिया गया है, वेतन मतलब दिया गया है और सहायक यहाँ पे डाटा एंट्री और यहाँ पे अति लिपिक यहाँ पे आपको पद होने वाला है। तो सब में आपको यहाँ पे मैं जानकारी मतलब दे दिया गया है, आप मतलब नोटिफिकेशन के जरिए आप पढ़ सकते हैं, जानकारी ले सकते हैं। मैं ज़्यादा मतलब बताने लगूंगा तो आपको मतलब वीडियो लंबा हो जाएगा। और यहाँ पे दोस्तों मैं बता दूँ कि शैक्षणिक योग्यता की बात करते हैं तो यहाँ पे देख सकते हैं बताया गया ऑनलाइन भरने के आवेदन तिथि अभ्यर्थी न्यूनतम शैक्षणिक तकनीकी योग्यता मतलब होनी चाहिए। जो यहाँ पे आवेदन ऑनलाइन मतलब भरते समय आवेदक ऑनलाइन प्रपत्र यहाँ पे कॉलम शैक्षणिक तकनीकी योग्यता के सूचना के आधार पर आपको अनिवार्य होगा। मतलब जो भी यहाँ पे साफ साफ बता दिया गया है कि आपको मतलब जो भी इच्छुक है कैंडिडेट यहाँ पे भरना चाहते क्या होने वाला है। तो देख सकते हैं कि सहायक जो प्रशाखा पदाधिकारी है उसका यहाँ पे देख सकते हैं वेतन की बात करते हैं, सातवां वेतन यहाँ पे लागू कर दिया गया है। तो यहाँ पे चालीस हज़ार मतलब चौवालीस हज़ार नौ सौ से लेकर एक लाख बयालीस हज़ार चार सौ यहाँ पे नियमानुसार यहाँ पे अनुमान्य अन्य भत्ते पे यहाँ पे आपको मतलब पेमेंट दिया जाएगा। उसके बाद योग्यता की बात करते हैं तो देख सकते हैं कि राज्य या केंद्र सरकार के मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय स्नातक उपाधि होनी चाहिए। मतलब आपको केंद्र सरकार से प्राप्त हो या राज्य सरकार से आपको प्राप्त हो, आपको मतलब स्नातक पास किया होना चाहिए। अब जो भी यहाँ पे देख सकते हैं बताया गया कि हिंदी टंग टंगटन एवं अंग्रेजी टंगटन गति की स्पीड आपको तीस मतलब शब्द की प्रति मिनट होनी चाहिए, जो कंप्यूटर आपको टेस्ट लिया जाएगा। उसके बाद यहाँ पे वांछित योग्यता कंप्यूटर पाठ्यक्रम में प्रमाण पत्र होना चाहिए, वो भी यहाँ पे देख सकते हैं जो डॉक्यूमेंट मांगा गया है वो आपको यहाँ पे रहना चाहिए। अब चलते हैं देख सकते हैं कि दूसरा जो डाटा एंट्री ऑपरेटर का वैकेंसी है इसमें लेवल आपको कितना मिलने वाला है, सैलरी क्या है। तो यहाँ पे सैलरी पच्चीस हज़ार पाँच सौ से लेकर इक्यासी हज़ार सौ रुपया तक आपको सैलरी प्रति महीना मिलने वाला है। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं योग्यता की बात करते हैं तो ये राज्य सरकार या केंद्र सरकार मान्यता संस्थान एवं इंटरमीडिएट पास होना चाहिए, जिसमें आपको कंप्यूटर की नॉलेज होनी चाहिए। और यहाँ पे जो दिया गया कंप्यूटर पर आठ हज़ार के मतलब डिप्रेशन प्रति घंटा की मतलब रफ्तार होनी चाहिए। वंचित यहाँ पे दिया गया है कि जो प्रमाण पत्र आप मतलब कंप्यूटर में किए हैं वो आपको यहाँ पे मतलब रहना चाहिए, आपको कंप्यूटर दस्तक जाँच की जा सकती है। उसके बाद यहाँ पे तीन नंबर जो वैकेंसी दिया गया अति आशु लिपिक जो वैकेंसी है यहाँ पे पच्चीस हज़ार इसकी सैलरी की बात करते हैं, पच्चीस हज़ार पाँच सौ से इक्यासी हज़ार सौ रुपये तक यहाँ पे नियमानुसार आपको अन्य भत्ते के प्राप्त के तौर पे दिया जाएगा प्रति महीने। उसके बाद मैं बता दूं दोस्तों कि यहाँ पे जो योग्यता की बात किया गया है यहाँ पे विश्वविद्यालय स्नातक पास होना चाहिए। और यहाँ पे आपको जो भी मतलब कंप्यूटर का जो नॉलेज है इसमें आपको आशु लेखन गति जो होती है अस्सी परसेंट यहाँ पे शब्द होगा, उसमें प्रति मिनट मतलब आपको कंप्यूटर टाइपिंग करना है। और यहाँ पे हिंदी अंग्रेजी दोनों करना है दोस्तों। यहाँ पे आपको कंप्यूटर जो मतलब मांगा गया सर्टिफिकेट वो होना चाहिए। और दोस्तों यहाँ पे आरक्षण की बात करते हैं तो देख सकते हैं बताया गया है कि नई रिक्तियाँ के प्रशासन विभाग बिहार सरकार के अन्य यहाँ पे संख्या दिया गया है, डेट दिया गया बाईस ग्यारह दो हज़ार तेईस मतलब तेईस द्वारा अधिसूचित अधिसूचित आचरण मॉडल रोस्टर लागू होगा। मतलब आपको यहाँ पे जानकारी सारी चीज़ आपको जानकारी दे दिया गया है कब से कब क्या करना है। तो यहाँ पे आपको देख सकते हैं कि जो यहाँ पे आपको बताया गया है कि नीचे देख सकते हैं कि यहाँ पे जो अनिवार्य जाति प्रमाण पत्र होना चाहिए, अस्थायी निवासी होना चाहिए। और उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं सारी चीज़ आपको बताना बताया गया है कि क्या क्या आपको लगने वाला है डॉक्यूमेंट में। और यहाँ पे उम्र सीमा की बात करते हैं दोस्तों तो देख सकते हैं कि जो मतलब पहला जो वैकेंसी है सहायक मतलब प्रशाखा पदाधिकारी का, तो इसका जो उम्र की काउंट होगा यहाँ पे देख सकते हैं कि एक एक दो हज़ार चौबीस से लेकर जो मतलब इक्कीस वर्ष की यहाँ पे आयु होनी चाहिए।
आपको एज जो काउंट होगा एक एक दो हज़ार चौबीस से एज काउंट होने वाला है। उसके बाद डाटा एंट्री ऑपरेटर की बात करते हैं तो इसका भी काउंट एक एक दो हज़ार चौबीस से काउंट होने वाला है। और इसकी उम्र की बात करते हैं दोस्तों तो अठारह वर्ष से मतलब प्लस होना चाहिए, तो आप मतलब यहाँ पे भर सकते हैं। और यहाँ पर जो तीसरा पद दिया गया है आशुलिपिक यहाँ पद दिया गया है वो ये इसका एज काउंट होगा वो भी यहाँ पे एक एक दो हज़ार चौबीस से काउंट होने वाला है। और इसकी उम्र की बात करते हैं तो इक्कीस वर्ष प्लस वाले लोग यहाँ पे फार्म को अप्लाई कर सकते हैं। अब यहाँ पे देख सकते हैं कि अधिक अधिकतम आयु यहाँ पे दिया गया है, मतलब जो छूट दिया गया है यहाँ पे देख सकते हैं सभी पदों के लिए। तो यहाँ पे पुरुष के लिए सैंतीस वर्ष छूट दिया गया है और यहाँ पे महिला और मतलब मतलब जो पिछड़ा वर्ग के होते हैं महिला और पुरुष उन लोगों को चालीस वर्ष का दिया गया है। और उसके बाद यहाँ पे अनुसूचित जाति वाला होते हैं उसके बयालीस वर्ष का यहाँ पे आपको मतलब रखा गया है वर्ष। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं जो दिनांक मैं बताया था कितना एक एक दो हज़ार चौबीस से इसका अधिकतम आयु मतलब कम होनी चाहिए। आपको इतना तक आपको एज काउंट करके मतलब बता दिया गया है। मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको मेरा मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो मेरे वीडियो को लाइक करना, चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल सब्सक्राइब करना न भूलें और साथ में बेल आइकन को दबाना न भूलें और दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें ताकि उन्हें भी जानकारी मिल सके।